हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं राज यादव और एक बार पुनः आपका बहुत बहुत स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भर्ती के बारे में, भर्ती के साथ साथ पोस्टिंग देने के बारे में, जो शिक्षा विभाग की जो वैकेंसीज आई हुई थी 2023 में और शिक्षक भर्ती के लिए जो 2023 में परीक्षा हुई थी उसकी पोस्टिंग और आधे पदों पर पोस्टिंग हो चुकी है, कुछ पद उसमें बचे हुए हैं। उसके बारे में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो स्कूल शिक्षा मंत्री हैं श्री बृजमोहन अग्रवाल जी, उनके द्वारा स्कूल शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक लिया गया और छत्तीसगढ़ में बेहतर शिक्षा प्रदान करना हमारा मकसद है, ये उनके द्वारा कहा गया बैठक में। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि व्यवस्था से पहले जो है बेहतर और स्थायी हो सके, विद्यार्थियों के भविष्य उज्जवल हो, इसके बारे में हमें जो है आगे बढ़ना होगा और आगे के मार्ग को प्रशस्त करके करने के बारे में सोचना होगा। तो अग्रवाल जी ने जो स्कूल शिक्षा मंत्री और साथ ही उच्च शिक्षा मंत्री भी हैं, तो उन्होंने विभागों की भर्ती और नियुक्ति प्रक्रिया पारदर्शी रखने के संबंध में सख्त हिदायत दिया और साथ ही ये भी कहा कि अगर किसी भी प्रकार का भ्रष्टाचार होगा तो दोषी पाए जाने पर कठोर कार्यवाही उनके खिलाफ, उनके विरुद्ध की जाएगी, ऐसा उन्होंने बैठक में निर्णय लिया है। शिक्षा विभाग में जो पिछली भर्ती में बचे हुए जो चयनित अभ्यर्थियों के पद हैं, जो बचा हुआ पद है, उसके लिए जल्द से जल्द काउंसलिंग कराने के भी उन्होंने निर्देश दिए हैं। तो आप देखेंगे कि बहुत ही जल्द आप लोगों की काउंसलिंग शुरू हो जाएंगे। जो बचे हुए पद हैं और जो भी वर्ग तीन और वर्ग दो के जो बचे हुए पद हैं उनके लिए जल्द ही काउंसलिंग शुरू हो सकती है। ठीक है, उसके सख्त यहाँ पर निर्देश दिए गए हैं कि शिक्षा विभाग में पिछली भर्ती में बचे हुए चयनित अभ्यर्थियों की काउंसलिंग की प्रक्रिया को जल्द शुरू करने के निर्देश उन्होंने दिए हैं। ठीक है, तो इस प्रकार आप देखेंगे कि जो भी भर्ती प्रक्रिया है उसमें तेज़ी आप लोगों को देखने को मिलेगी। ये हुए पुराने पद और इसके साथ ही जैसे ही ये भर्ती कंप्लीट हो जाती है तो नए पद, जिसमें लगभग सत्तावन हज़ार पदों पर भर्ती की मांग अभ्यर्थियों के द्वारा की जा रही है, इस पर भी आगे जो है निर्णय लेना है। जैसे ही ये भर्ती पूरी होती है तो जो सत्तावन हज़ार पदों की भर्ती की मांग की जा रही है उस पर भी निर्णय लेंगे। और जो नई गवर्नमेंट बनी है और जो शिक्षा मंत्री, स्कूल शिक्षा मंत्री जो बने हैं उनके द्वारा पुनः फिर से बैठक के बाद इस पर निर्णय लिया जा सकता है। और पूरे सत्तावन हज़ार पदों पर भर्तियां आएंगी या फिर इनको किस्त में निकाला जाएगा, क्योंकि अभ्यर्थियों की ये भी मांग है कि प्रतिवर्ष कैलेंडर जारी किया जाए। जिस प्रकार से सीजीपीएससी राज्य सेवा परीक्षा होती है प्रतिवर्ष, उसी प्रकार से शिक्षक भर्ती को भी प्रतिवर्ष लिया जाए और इनको जो है कुछ कुछ पदों पर लगभग दस हज़ार पंद्रह हज़ार पदों पर ये प्रतिवर्ष भर्ती हो तो ज़्यादा बेहतर होगा। इस प्रकार से भी अभ्यर्थियों की मांग है। तो देखा जाने वाला बात ये है कि आगे ये सारे पदों पर एक साथ भर्ती आती है या कुछ कुछ पदों पर जो है प्रति प्रति वर्ष जो है भर्ती का निर्णय लिया जाता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों तक शेयर जरूर कर दीजिएगा। शेयर करने से सभी तक ये जानकारी पहुंच पाएगी और सभी जो है इस जानकारी से लाभान्वित हो पाएंगे। अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।